Hello everyone, welcome back eye care taker में आपका स्वागत है। आज हम टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो है blepharitis. Blepharitis मतलब हमारी आंखों की पलकों पे जो पपड़ी जम जाती है उसको हम blepharitis कहते हैं। वो पपड़ी हमारी आंखों पे क्यों जमती है तो हम बताते हैं कि उस पप, उसका क्या होता है, जब हमारी आँख की पलक होती है उस पर infection हो जाता है या फिर हमारे बालों में जो डेंड्रफ होता है उसका असर हमारी आँख की पलकों तक आता है, जिससे क्या होता है हमारी आँखों की जो ऊपर वाली आईलिड होती है उस पर infection हो जाता है और उस पर पपड़ी टाइप जमने लगती है। तो वो हमारी बहुत खुजली करती है। जब हम उसको खुजाते हैं तो उसमें से डेंड्रफ लाइक हमारा बाहर आता है, तो उसको हम blepharitis कहते हैं। उससे बचाव के लिए हम अपने बालों में एंटी डेंड्रफ शैम्पू हमको यूज़ करना चाहिए, जिससे हमारे डेंड्रफ का जो असर है वो आंखों तक ना आए और हमारे blepharitis ना हो। दूसरा, अगर हम रात को जब सोते हैं तो हमको अपनी आंख अच्छे से साफ़ करके सोना है। आँख के साफ़ करने का तरीका क्या है, हमको एक बाउल में पानी लेना है और अपने एक कॉटन को किसी कपड़े को लेके अपनी आँख को बाहर से अंदर की तरफ साफ़ करना है। उस कपड़े को दूसरी तरफ से लेना है और बाहर से अंदर की तरफ साफ़ करना है। फिर उस कपड़े का तीसरा हिस्सा लेना है, फिर उसको बाहर से अंदर, मतलब एक बार जब उस जगह से कहीं एक लिड को साफ़ करना है, उस सेम जगह से हमको दूसरी लिड को साफ़ नहीं करना। ऐसे हमको अपनी आँख को अच्छे से साफ़ करके रात को सोना है। बाकी हम जब बाहर जाते हैं तो बाहर से घर आने के बाद हमको अपने फेस को अच्छे से क्लीन करना है, ताकि हमारा बाहर की धूल मिट्टी की वजह से हमारे फेस पर कोई infection ना हो और blepharitis जो हमारा पलकों का infection है वो भी ना बढ़े। बस यही कुछ टिप्स हैं जिनसे हम आँखों के अपने पलक पे होने वाले infection से बच सकते हैं और हमारी आँखों में जो उससे खुजली होती है उस खुजली से हम बच सकते हैं। बेसिकली ये हमारी थोड़ा सर्दियों में ज़्यादा होती है, क्योंकि सर्दियों में जो फंगल infection होता है उसकी ग्रोथ भी ज़्यादा होती है, इसलिए सर्दियों में हमारे बालों में भी डैंड्रफ ज़्यादा रहता है, जिससे हमारा blepharitis के भी बढ़ने के चांसेस रहते हैं। अगर आपको blepharitis बहुत ज़्यादा सीवियर हो जाता है, आपकी पलक में से ज़्यादा फटने लगती है, कुछ ज़्यादा हो जाता है, तो आप अपने नियर बाई डॉक्टर के पास जाके उसको दिखा सकते हैं। तो वो थोड़ा और अच्छी दवाइयाँ, क्योंकि दवाइयाँ हम यहाँ पे यूट्यूब पे नहीं बता सकते, तो आप वहाँ से अच्छा सा, अगर आपको ज़्यादा सीवियर हो गया है तो आप वहाँ से प्रॉपर ट्रीटमेंट ले सकते हैं। Thank you for watch my video. अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो, रिलेटेड मोर वीडियोस के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब। Thank you.